Hello my dear friends, welcome to Lucky Education. और आज हम देखेंगे Gulf of Mannar biosphere reserve के बारे में। हमारी बुक में चार Biosphere_Reserve दे रखे थे, जिसमें से अपना फोर्थ जो Biosphere_Reserve है गल्फ ऑफ मन्नार, उसको आज हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम पोजीशन देख लेते हैं, गल्फ ऑफ मन्नार की पोजीशन कहाँ है। ये भारत का साउथ इंडिया का मैप है, साउथ इंडिया वाला पोर्शन है, ये वाला पेनिनसुला वाला पोर्शन है। और ये आपको पता है यहाँ पे श्रीलंका है, और यहाँ पर एक स्ट्रेट है जिसका नाम है पाक स्ट्रेट, और नीचे की तरफ आपको देखने को मिलेगा गल्फ ऑफ मन्नार। और भारत का बिल्कुल जो सदर्न मोस्ट पॉइंट है यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कन्याकुमारी, ठीक है। यहाँ पे और भी चीज़ देखने को मिलेंगी, टूटीकोरन पोर्ट देखने को मिलेगा, रामेश्वरम देखने को मिलेगा, मदुरई देखने को मिलेगी, ठीक है। और ये सारी चीज़ आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगी। तो ये हमारा गल्फ ऑफ मन्नार यहाँ पे बिल्कुल साउथ में है गल्फ ऑफ मन्नार। और अपनी बुक में चार ही दे रखे हैं। पहले हमने एक नंदा है, नंदा देवी देखा था, और नीलगिरी Biosphere_Reserve देखा, और एक हमारा हो गया था सुंदरबन। तो ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया और ये हो गया, चार अपनी बुक में दे रखे हैं। तो चारों हमने आज फोर्थ वाले को भी डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। तो ये वाला तो आपको पता है हिली एरियाज में, माउंटेन एरिया में, उत्तराखंड में। ये आपका डेल्टा वाले पार्ट में जहाँ पर सुंदरबन डेल्टा है, और ये आपको तीन स्टेट्स में देखने को मिलेगा बीच में, तमिलनाडु, केरल, कर्नाटका बीच में। और ये बिल्कुल आपको मतलब ओशियन में मिलेगा, ओशियन में मिलेगा, ठीक है, ओशियन के आसपास मिलेगा, जो बिल्कुल इंडियन ओशियन में देखने को मिलेगा आपको। यहाँ पर आपको मैरीन स्पेसीज देखने को मिलेंगी जो ओशियंस में स्पेसीज पाई जाती हैं। तो गल्फ ऑफ मन्नार जो Biosphere_Reserve है, ये एरिया कवर करता है one lakh five thousand hectares, one lakh five thousand hectare area cover करता है। और ये भारत के साउथ ईस्ट कोस्ट में आता है। कहाँ पर आता है? South east. आप अगर देखोगे गौर से तो ये हो गया साउथ, ये हो गया ईस्ट, तो इसकी पोजीशन किधर है? इधर कुछ पोजीशन है इसकी, तो साउथ ईस्ट कोस्ट में आता है। मतलब साउथ के भी, मतलब ये जो पार्ट है ना, ये साउथ और ये ईस्ट, तो इस पोजीशन में आ रहा है ये Gulf of Mannar south east वाली पोजीशन में आ, भारत की में, ठीक है ना। और ये it is the one of the world's richest region from marine biodiversity perspective. Marine biodiversity का मतलब है ओशियंस के अंदर जो बायोडाइवर्सिटी पाई जाती है, आ, समुद्र के अंदर जो जीव जंतु जो पाए जाते हैं उनकी जो डाइवर्सिटी पाई जाती है, तो उस डाइवर्सिटी को अगर हम ध्यान में रखें तो ये वर्ल्ड का रिचेस्ट रीजन्स में आता है, वर्ल्ड के रिचेस्ट क्षेत्रों में आता है, जहाँ पे बहुत ही ज़्यादा बायोडाइवर्सिटी पाई जाती है। कौन सी वाली? मेराइन बायोडाइवर्सिटी जो पाई जाती है उसकी पर्सपेक्टिव से अगर हम बात करें तो, ठीक है ना। The biosphere reserve comprises 21 islands with estuaries. यहाँ पर 21 आइलैंड पाए जाते हैं, एस्चुरीज पाई जाती हैं, बीचेज पाई जाते हैं, कई सारे बीच जो मतलब जब हम घूमने जाते हैं, फॉरेस्ट पाए जाते हैं, नियर शोर एनवायरनमेंट मतलब जो अपना किनारा है, समुद्र का जो किनारा है, वहाँ पे कुछ फॉरेस्ट भी आपको देखने को मिलेंगे, सी ग्रासेस देखने को मिलेंगे, कोरल रीफ्स देखने को मिलेंगे। ये जो हो गई, ये सी ग्रासेस हो गई, ये coral reefs, salt marshes, mangroves, ये सारी वेजिटेशन आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी Gulf of Mannar biosphere reserve में। यहाँ पर एक बहुत खास किस्म का एक एनिमल पाया जाता है, ये है सी काव। ये आप देख रहे हो ये क्या है, सी काव एनिमल है, जिसको डुगोंग डुगोन कह सकते हैं। तो इसको जनरली हम सी काव के नाम से जानते हैं। ये सी काव है, देख लो। तो यहाँ पर जितनी भी स्पीसीज पाई जाती हैं Gulf of Mannar में, उनमें से 3600 प्लांट और एनिमल की स्पीसीज ग्लोबली इंडेंजर्ड है, मतलब ख़त्म होने की कगार पर है। मतलब यूँ समझ लो अगर इनको नहीं बचाया गया तो फ्यूचर में ये क्या हो जाएंगी, एक्सटिंक्ट हो जाएंगी। इंडेंजर्ड स्पीसीज मैं हर बार बताता आ रहा हूँ, ऐसी स्पीसीज जिनको अगर अभी नहीं बचाया गया तो फ्यूचर में एक्सटिंक्ट हो जाएंगी, उनके नंबर बहुत कम हो चुका है। तो यहाँ पे thirty six plants and thirty six hundred plants और एनिमल्स की स्पीसीज कैसी हैं, इंडेंजर्ड है, ठीक है ना। और यहाँ पर जो स्पेशल एनिमल जो पाया जाता है पानी के अंदर, वो कौन सा है, सी काउ। तो यहाँ पर हमारा चैप्टर फिनिश होता है और इसके बाद अब हम चैप्टर स्टार्ट करेंगे, सॉइल वाला जो चैप्टर है उसको कंप्लीट करेंगे। तो तब तक आप इन चीज़ों को बार बार रिवाइज करते रहो, अपने बुक के जो क्वेश्चन आंसर हैं उनको भी देखते रहो, ठीक है। So see you, bye bye, मिलते हैं अगले लेक्चर में। तब तक खुश रहो, मुस्कुराते रहो। जय हिंद, जय भारत।